कक्षा दस की प्रश्नावली एक पॉइंट दो का क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है। क्वेश्चन में बोला गया है, सिद्ध कीजिए कि अंडर रूट पाँच एक अपरिमेय संख्या है। तो यहाँ हमें अंडर रूट पाँच को अपरिमेय संख्या सिद्ध करना है, ठीक है। देखिए, अगर कभी भी रूट के अंदर एक अकेली संख्या हो और उसको हमें अपरिमेय संख्या सिद्ध करना हो, चाहे कोई सी भी संख्या हो, चाहे यहाँ पर अंडर रूट पाँच हो, चाहे यहाँ पर अंडर रूट तीन हो, चाहे अंडर रूट दो हो, चाहे अंडर रूट सात हो, कोई सी भी संख्या हो, सारे के सारे क्वेश्चन बिल्कुल एक ही तरीके से होंगे, उसमें ज़रा सा भी चेंज नहीं आएगा, बस जो संख्या है उसका चेंज आ जाएगा, ठीक है। बाकी बिल्कुल भी मेथड ज़रा सा भी अलग नहीं होगा, ठीक है। तो पहली बात तो ये हो गई। दूसरी बात ये है कि जब भी हमें रूट के अंदर कोई एक सिंगल नंबर, मतलब एक अकेली संख्या अगर जो है दे रखी और उसको हमें अपरिमेय सिद्ध करना है, तो वहाँ पर हम सह अभाज्य संख्याओं के कॉन्सेप्ट का यूज़ करते हैं। तो जब हमें सह अभाज्य संख्याओं का इसमें यूज़ करना है तो पहले हमें पता होना चाहिए सह अभाज्य संख्याएँ क्या होती हैं। तो देखिए, बात कर लेते हैं सह अभाज्य संख्याओं की। देखिए, सह अभाज्य संख्याएँ वो दो संख्याएँ होती हैं जिनका एच सी एफ एक होता है। मतलब एच सी एफ एक होने का मतलब जो बस खाली एक से ही कटती हों, एक के अलावा किसी और से ना कटती हों। जैसे मान लो मैंने यहाँ पे लिखा एट और मैंने यहाँ पे लिखा ट्वेल्व, तो अगर मैं एट और ट्वेल्व को देखता हूँ तो ये वन से भी कटती हैं दोनों की दोनों, ये दो से भी कटती हैं दोनों की दोनों, और ये चार से भी कटती हैं, ठीक है। तो ये दोनों आपस में सह अभाज्य संख्याएं नहीं हैं क्योंकि ये वन के अलावा और किन्हीं दो संख्याओं से भी कट रही हैं। अगर मान लो मैं यहाँ पे ले लेता हूँ फोर और सिक्स, तो इन दोनों को अगर मैं देखता हूँ तो ये दोनों के दोनों वन से भी कट रही हैं, वन के साथ साथ ये दो से भी कट रही हैं, ठीक है। तो ये भी सह अभाज्य आपस में नहीं है। मगर अगर मान लो मैं यहाँ पे चार ले लेता हूँ और मैं यहाँ पे पाँच ले लेता हूँ, तो चार और पाँच को अगर हम देखते हैं तो चार और पाँच दोनों के दोनों बस खाली वन से कटेंगी, वन के अलावा किसी और नंबर से नहीं कटेंगी। अगर हम देखें कि चार दो से भी तो कट जाएगा मगर दो से पाँच तो नहीं कटेगा, हमें ये देखना है कि जिससे दोनों संख्या कट रही हों, ठीक है। तो ये दोनों की दोनों जो संख्या है बस खाली वन से ही कट रही है, वन के अलावा कोई और नंबर इनको ऐसा नहीं है जो काट सके। तो वो दो संख्याएँ जो, जो बस खाली वन से कटती हैं तो उन्हीं को हम क्या बोलते हैं, वन के अलावा किसी और से नहीं कटती हैं, उन्हीं को हम सह अभाज्य संख्याएं कहते हैं। अगर मैंने किसी को ये कह दिया कि वो दो संख्याएं जो हैं वो सह अभाज्य हैं, तो इसका मतलब ये हो जाता है कि वो दोनों के दोनों बस एक से ही डिवाइड होंगी, एक से ही विभाजित होंगी, एक के अलावा किसी और से विभाजित नहीं होंगी। अगर मान लो मैं यहाँ पे कह देता हूँ कि ए और बी जो हैं सह अभाज्य हैं, तो इसका मतलब मैंने ये कह दिया है कि बस ये दोनों के दोनों एक से ही कटेंगी, एक के अलावा इनको और दूसरा नंबर कोई नहीं काट सकता है, ठीक है। तो जो है हम इस कॉन्सेप्ट का जो है यहाँ पर यूज़ करेंगे। देखिए अब हम क्या करते हैं, जब भी रूट के अंदर एक सिंगल नंबर मतलब अकेली संख्या होती है और उसको अपरिमेय संख्या सिद्ध करना हो, तो सबसे पहले तो किसी भी संख्या को अगर अपरिमेय सिद्ध करना है तो पहले उसको मान लेते हैं, माना अंडर रूट पाँच एक परिमेय संख्या है, मतलब अपरिमेय सिद्ध करना है तो परिमेय मान लेंगे, परिमेय संख्या है, ठीक है। उसके बाद हम इसको मानेंगे, माना अंडर रूट पाँच बराबर ए बटे बी, ए बटे बी मान सकते हैं, पी बटे क्यू मान सकते हैं, बस यहाँ पर जो है ए बटे बी की जगह पी बटे क्यू आ जाएगा, उसमें कोई परेशानी वाली बात नहीं है, कुछ भी माना जा सकता है, ठीक है। ए बटे बी हमने यहाँ पे ले लिया है, जहाँ पर जहाँ ए तथा बी सह अभाज्य सह अभाज्य संख्याएं हैं। अब मैंने यहाँ पर ए और बी को सहअभाज्य बताया, इसका मतलब ये है ये दोनों की दोनों बस वन से ही कटेंगी, वन के अलावा और किसी से ये डिवाइड नहीं होंगी, मतलब विभाजित नहीं होंगी, ठीक है। तो अब जो है, अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, देखो यहाँ पर रूट का साइन है, मतलब वर्गमूल का निशान है। तो वर्गमूल का निशान कैसे हटता है, जब हम उसके ऊपर घात दो लगा देते हैं, और घात दो कब लगती है, दोनों तरफ वर्ग करने पर। तो यहाँ पर हम लिखेंगे दोनों ओर वर्ग करने पर, जब दोनों वर्ग करेंगे तो यहाँ पर अंडर रूट पाँच के ऊपर ही घात दो आ जाएगी, यहाँ पर ए बटे बी के ऊपर भी घात कितनी आ जाएगी, दो आ जाएगी। अंडर रूट के ऊपर पावर टू है तो रूट से पावर हट जाएगी, मतलब घात दो हट जाएगी, यहाँ पर आ जाएगा पाँच और यहाँ पर आ जाएगा ए की घात दो बटे बी की घात दो, ठीक है। अब हम यहाँ पर करेंगे तिरछी गुणा, तो यहाँ पर आ जाएगा पाँच बी की घात दो बराबर, तिरछी गुणा करेंगे जब तो फाइव बी की पावर टू हो जाएगा, यहाँ पर ए की घात दो हो जाएगा, इसको समीकरण एक मान लेंगे, ठीक है। अब उसके बाद हम यहाँ पर बी की घात दो का मान निकालेंगे, तो बी की घात दो बराबर आ जाएगा ए की घात दो बटे में कितना आ गया हमारे पास पाँच। अब हम इसको क्या करेंगे, बी की घात दो को तो ऐसे ही रखेंगे और यहाँ पर ए की घात दो को हम लिख लेंगे ए गुणा ए और बटे में पाँच, ठीक। और उसके बाद अब हम यहाँ पे लिखेंगे कि जो ए है, ए पाँच से विभाजित विभाजित हो रहा है या होता है, होता है। यहाँ देखिए एक प्रमेय है हमारी एक पॉइंट दो प्रमेय, उस प्रमेय में यह बताया गया है कि अगर कोई अभाज्य संख्या किसी संख्या की घात दो को विभाजित करती है तो वो उसी संख्या की घात एक को भी विभाजित करेगी। तो यहाँ पर जो पाँच है वो ए की घात दो को विभाजित कर रहा है, तो इसलिए जो पाँच होगा वो ए की घात दो को विभाजित कर रहा है तो ए को भी विभाजित करेगा। तो यहाँ पर इसलिए हमने यहाँ पे लिखा है ए पाँच से विभाजित होता है, ठीक है। अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, अब हम यहाँ पे लिखेंगे समीकरण एक में ये जो ए लिखा है ए लिखेंगे यहाँ पर बराबर, जो ये पाँच लिखा है पाँच लिखेंगे और इसके साथ सी लगा लेंगे समीकरण एक में ए बराबर पाँच सी रखने पर, ठीक है। अब ए बराबर पाँच रखने पर समीकरण एक में तो हमारे पास जो एक समीकरण थी वो क्या थी, पाँच बी की घात दो बराबर में ए की घात दो, समीकरण एक ये थी। अब हम पाँच बी की घात दो को तो ऐसे ही रख लेंगे, ए की घात दो की जगह कितना रखेंगे, पाँच सी। तो यहाँ पर पाँच सी के ऊपर घात दो आ जाएगी, पाँच बी की घात दो को ऐसे ही रख लेंगे, पाँच की घात दो का मतलब पच्चीस और सी की घात दो का मतलब सी की घात दो। तो यहाँ पर ये पच्चीस सी की घात दो मैं इधर लिख रहा हूँ और पाँच बी की घात दो मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर अगर हम देखते हैं तो सी की घात दो का मान अगर मैं निकालता हूँ तो पाँच बी की घात दो और बटे में कितना आ जाएगा, पच्चीस। तो पाँच से ये पच्चीस बार कट, पाँच से पाँच बार कट जाएगा पच्चीस, तो सी की घात दो बराबर ये आया बी की घात दो बटे में पाँच। अब देखो जो कंडीशन यहाँ पे बन रही थी वही कंडीशन जो है यहाँ पे बन रही है। अब हम सी की घात दो को ऐसे लिखेंगे, यहाँ पे बी की घात दो को बी गुणा बी बटे पाँच लिख देंगे। तो हम यहाँ पे लिख देंगे फिर कि बी भी पाँच से विभाजित विभाजित होता है, पाँच से विभाजित होता है। तो ठीक है, तो हमने एक क्वेश्चन जब इसको जब सॉल्व किया तो हमने यहाँ पर ये देखा कि ए भी पाँच से विभाजित हो रहा है और बी भी पाँच से विभाजित हो रहा है। अब हम यहाँ पे लिखेंगे, हमने देखा कि ए तथा बी दोनों पाँच से विभाजित हो रहे हैं हो रहे हैं। अब देखिए जब ए और बी पाँच से विभाजित हो रहे हैं तो इसका मतलब ये ए और बी जो है सहभाज्य नहीं रहे, क्योंकि हमने तो ये माना था ऊपर कि ए और बी सहभाज्य हैं, और अब सहभाज्य का मतलब कि बस खाली एक से ही कटेंगे, एक के अलावा किसी और से विभाजित ये नहीं होंगे। मगर जब हमने इसको जो है सॉल्व किया तो हमने यहाँ पर ये देखा कि ए और बी तो पाँच से भी कट रहे हैं, पाँच से विभाजित हो रहे हैं। तो इसका मतलब जब ए और बी पाँच से विभाजित हो रहे हैं, एक के अलावा किसी और नंबर से भी विभाजित हो रहे हैं, तो अब ये सहभाज्य तो नहीं होंगे। तो हम यहाँ पे लिखेंगे इसलिए ए तथा बी सह अभाज्य संख्याएं नहीं हैं। तो ये आपस में सहअभाज्य नहीं है, और जब ये सहभाज्य नहीं है तो तब हमारी कल्पना गलत है। जब ये सहभाज्य नहीं है और हमने इनको सहभाज्य माना था, तो जो हमने ये माना था ये गलत था, ठीक है। तो हमारी कल्पना यहाँ पर गलत है, और जब हमारी कल्पना गलत है तो हमारे हमने क्या-क्या कल्पना की थी, एक तो कि ए और बी जो है सहभाज्य हैं, ठीक है, तो ये गलत हो गया। दूसरा ये कि अंडर रूट पाँच एक परिमेय संख्या है, तो ये भी गलत हो जाएगा, ठीक है। तो जब ये गलत हो जाएगा, परिमेय संख्या जब गलत हो जाएगा कि परिमेय संख्या नहीं है तो वो अपरिमेय बन जाएगा, ठीक है। तो हम यहाँ पे लिखेंगे तो इसलिए अंडर रूट पाँच एक अपरिमेय संख्या है। ठीक है, यही चीज़ हमें सिद्ध करनी थी, ये हमारा प्रूव्ड हो चुका है। देखिए कक्षा दस की प्रश्नावली एक पॉइंट दो का क्वेश्चन नंबर टू है। क्वेश्चन में बोला गया है सिद्ध करो कि तीन प्लस दो अंडर रूट पाँच एक अपरिमेय संख्या है। तो हमें यहाँ पर तीन प्लस दो अंडर रूट पाँच को अपरिमेय संख्या सिद्ध करना है। तो हमें मालूम है जब भी किसी संख्या को हमें अपरिमेय संख्या सिद्ध करना होता है तो सबसे पहले तो हम उसको मान लेते हैं, माना थ्री प्लस दो अंडर रूट पाँच एक परिमेय संख्या है, परिमेय संख्या है। ठीक है, उसके बाद हम इसको मानेंगे, माना तीन प्लस दो अंडर रूट पाँच बराबर में आर, जहाँ जहाँ आर एक परिमेय संख्या है, परिमेय संख्या है। ठीक है, अब देखिए अगर आ, कोई अंडर रूट के अंदर अगर एक सिंगल नंबर हो, उसको हमें अपरिमेय सिद्ध करना हो तो हम उसे ए बटे बी वाले मेथड से ही करते हैं, ए बटे बी वाले या पी बटे क्यू वाले मेथड से ही करते हैं। ठीक है, मगर अगर रूट के साथ में कोई मल्टीप्लाई में, मतलब उसके प्लस में या माइनस में या गुणा में कोई संख्या लगी हुई हो या बटे में लगी हुई हो, तो हम जो है फिर उसको जो है आर मान के भी कर सकते हैं और ए बटे बी मान के भी कर सकते हैं, हमारी मर्ज़ी है। बाकी आर मान के अगर उसको करते हैं तो वो क्वेश्चन की जो कैलकुलेशन है वो और ज़्यादा आसान हो जाती है। ठीक है, तो इसलिए हम यहाँ पर इसको आर मान के कर रहे हैं। तो देखिए अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर हमने इसको मान लिया है आर। अब हम यहाँ से अंडर रूट पाँच का मान निकालेंगे, तो दो अंडर रूट पाँच बराबर आर, इधर आकर के माइनस का तीन आ जाएगा। अब हम यहाँ पे अंडर रूट पाँच का मान निकालेंगे, तो जिसका मान निकालते हैं उसके साथ में जो गुणा में होता है वो बराबर वाले के बटे में जाता है, तो आर माइनस थ्री और बटे में कितना आ जाएगा हमारे पास दो। तो अब हम यहाँ पर लिख सकते हैं, हम जानते हैं कि अंडर रूट पाँच जो होता है, वर्गमूल पाँच जो होता है वो एक अपरिमेय संख्या है और आर माइनस थ्री बटे दो ये पूरे का पूरा जो कॉम्बिनेशन है ये परिमेय है, क्योंकि आर तो परिमेय था, तीन भी परिमेय होता है, दो भी परिमेय होता है, तो ये पूरा कॉम्बिनेशन ही परिमेय का है। तो हम यहाँ पर लिखेंगे, हम जानते हैं, हम जानते हैं अंडर रूट पाँच एक अपरिमेय संख्या है, अपरिमेय संख्या है, जबकि जबकि आर माइनस थ्री बटे दो एक परिमेय संख्या है, इसलिए अंडर रूट पाँच जो होगा वो तब अंडर रूट पाँच बराबर नहीं होगा आर माइनस तीन बटे दो के। इस प्रकार हमारी कल्पना गलत है। अब देखो ज़रा, यहाँ पर ये तो परिमेय है, अपरिमेय है और ये परिमेय है, तो जब एक अपरिमेय है और एक परिमेय है तो वो आपस में कभी बराबर तो हो नहीं सकते, ठीक है। तो हमारी जो कल्पना थी वो गलत हो गई। कल्पना गलत कैसे, मतलब हमने यहाँ पर इनको बराबर लेकर के चले थे, तो जब ये वाली चीज़ बराबर नहीं है तो ये वाली बात गलत हो गई, तो ये ऊपर तक सारी की सारी चीज़ें गलत हो जाएंगी, और जब ये गलत हो जाएंगी तो परिमेय गलत होकर क्या बनेगा, अपरिमेय, ठीक है। तो हम यहाँ पर लिख देंगे इसलिए तीन प्लस दो अंडर रूट पाँच एक अपरिमेय संख्या है, संख्या है, ठीक है। यही चीज़ हमें क्या करनी थी, सिद्ध करनी थी, यही जो है प्रूव्ड हो चुका है। देखिए कक्षा दस की प्रश्नावली एक पॉइंट दो का क्वेश्चन नंबर तीन है। क्वेश्चन में बोला गया है सिद्ध कीजिए कि निम्नलिखित संख्याएं अपरिमेय हैं। तो यहाँ पर हमें तीन क्वेश्चन दे रखे हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड के तीन पार्ट्स हैं, इन तीनों में अपरिमेय संख्याएं दे रखी हैं और हमें इनको अपरिमेय संख्या सिद्ध करना है, ठीक है। तो देखिए जो फर्स्ट क्वेश्चन है सबसे पहले वो है one upon under root two, यानी एक बटे वर्गमूल दो, इसको हमें अपरिमेय सिद्ध करना है। तो हम जानते हैं बहुत अच्छे से कि जब भी हमें किसी भी संख्या को अपरिमेय सिद्ध करना होता है तो सबसे पहले तो हम उसको मान लेते हैं, माना एक बटे अंडर रूट दो एक परिमेय संख्या है, एक परिमेय संख्या है, ठीक है। उसके बाद हम इसको मानेंगे, माना एक बटे अंडर रूट दो बराबर में आर, जहां आर एक परिमेय संख्या है, परिमेय संख्या है। अब क्या करेंगे यहाँ से, अब देखिए हम यहाँ से इसको उल्टा करेंगे, ठीक है। अब अगर मान लो मैं इसको one upon under root two को under root two upon one लिखता लिखता हूँ, मतलब इसको मैंने उल्टा करा तो मुझे इसको भी उल्टा करना पड़ेगा। आर के अपॉन में कुछ नहीं है तो कुछ नहीं का मतलब वन है, तो जब हम इसको उल्टा करेंगे यहाँ पर इसके अपॉन में वन है तो जब इसको उल्टा करेंगे तो वन अपॉन आर आ जाएगा, ठीक है। तो अब अगर अपॉन में वन होता है तो हम, यानी बटे में अगर एक होता है तो बटे के एक को हम हटा सकते हैं, तो इसे अंडर रूट टू लिख देंगे, इसे वन अपॉन आर लिखेंगे। अब हम यहाँ पर देखेंगे कि जो जो अंडर रूट टू होता है यानी कि वर्गमूल दो जो होता है वो तो होता है अपरिमेय संख्या, हम जानते हैं, जबकि एक बटे आर जो है वो एक परिमेय संख्या है। ठीक है, तो हम यहाँ पे लिख देंगे, क्योंकि ये रूट के अंदर नहीं है, तो हम यहाँ पे लिखेंगे अंडर रूट दो एक अपरिमेय संख्या है, संख्या है, जबकि जबकि एक बटे आर एक परिमेय संख्या है, परिमेय संख्या है। और जब ये परिमेय है और ये अपरिमेय है तो हम यहाँ पे लिखेंगे तब अंडर रूट दो जो होगा वो बराबर नहीं होगा किसके, एक बटे आर के। तो अंडर रूट दो बराबर नहीं होगा क्योंकि ये अपरिमेय है और ये परिमेय है। जब एक अपरिमेय है, एक एक परिमेय है तो वो बराबर तो होगा नहीं, और जब वो बराबर नहीं होगा तो इस प्रकार हमारी कल्पना, इस प्रकार हमारी कल्पना गलत है। मतलब जो हमने इसको माना था कि अंडर रूट दो बराबर वन अपॉन आर के आया था, तो ये वाली बात गलत हो गई, और जब ये गलत हो गई तो सारी की सारी ऊपर तक गलत होती चली जाएगी, और जब गलत हो जाएगी तो परिमेय हमने इसको माना था, और जब ये भी परिमेय गलत हो जाएगा तो ये क्या बनेगा, अपरिमेय। ठीक है, तो हम यहाँ पर लिख देंगे इसलिए एक बटे अंडर रूट दो एक अपरिमेय संख्या है। यही चीज़ हमें प्रूव्ड करनी थी। अब देखिए जो सेकंड क्वेश्चन था वो था सेवन अंडर रूट पाँच, सात वर्गमूल पाँच, इसको हमें अपरिमेय करना था, तो हम सबसे पहले मानेंगे, माना सात वर्गमूल पाँच एक परिमेय संख्या है, परिमेय संख्या है। ठीक है, फिर उसके बाद इसको हम मानेंगे, माना सात अंडर रूट पाँच बराबर आर, जहाँ आर एक परिमेय संख्या है, परिमेय संख्या है। ठीक है, अब हम यहाँ से कुछ भी नहीं करना, बस अंडर रूट पाँच का मान निकालना है। तो अंडर रूट पाँच बराबर कितना आ जाएगा, आर बटे सात। अब हम आगे जानते हैं कि हमें पता है कि जो ये अंडर रूट पाँच है ये एक अपरिमेय है, आर बटे सात परिमेय है। तो हम जानते हैं, हम जानते हैं अंडर रूट पाँच एक अपरिमेय संख्या है, अपरिमेय संख्या है, जबकि जबकि आर बटे सात एक परिमेय संख्या है। और जब ये अपरिमेय है, ये परिमेय है, तो दोनों के दोनों बराबर नहीं होंगे, ठीक है। तो इस प्रकार हमारी हमारी कल्पना गलत है, यानी जो हमने माना था वो गलत है। और हमने क्या माना था कि सात अंडर रूट पाँच एक परिमेय संख्या है, तो ये गलत होके क्या बनेगा, अपरिमेय। तो इसलिए सात अंडर रूट पाँच एक अपरिमेय संख्या है, अपरिमेय संख्या है, ठीक है। यही चीज़ हमें क्या करनी थी, प्रूव्ड करनी थी, मतलब सिद्ध। अब देखिए इसका थर्ड पार्ट है सिक्स प्लस अंडर रूट दो। तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, हम यहाँ पर भी मानेंगे, माना छः प्लस अंडर रूट दो एक परिमेय संख्या है, परिमेय संख्या है। उसके बाद हम इसको मानेंगे, माना छः प्लस अंडर रूट दो बराबर आर, जहाँ आर एक परिमेय संख्या है, परिमेय संख्या है, ठीक है। उसके बाद हम यहाँ पर क्या करेंगे, जो अंडर रूट दो है उसका मान निकालेंगे। अंडर रूट दो का जब मान निकालेंगे तो अंडर रूट दो बराबर आर, ये छः इधर आकर के माइनस का हो जाएगा। तो फिर उसके बाद हम यहाँ पे लिख देंगे कि हम जानते हैं, हम जानते हैं कि अंडर रूट दो एक अपरिमेय संख्या है, अपरिमेय संख्या है, जबकि जबकि आर माइनस सिक्स एक परिमेय संख्या है, परिमेय संख्या है। इस प्रकार तब ये अंडर रूट दो बराबर नहीं होगा किसके, आर माइनस सिक्स के, और जब ये बराबर नहीं होगा तो हमारी जो कल्पना है वो गलत हो जाएगी। इस प्रकार हमारी कल्पना गलत है, और जो हमने माना था अगर वो गलत है तो हमने माना क्या था कि छः प्लस अंडर रूट दो एक परिमेय संख्या है, तो इसलिए हम यहाँ पे लिख देंगे, इसलिए छः प्लस अंडर रूट दो एक अपरिमेय संख्या है, अपरिमेय संख्या है, ठीक है। ये जो है प्रूव्ड हो चुका है।